Hello kids, this is Shipra here from JRM Public School. So kids, welcome back to in our maths class. So kids, as we all know, अभी हमारा क्या चल रहे थे, मंथली टेस्ट चल रहे थे। थोड़ा हेक्टिक टाइम था आप सभी के लिए, टेस्ट फिर रिवीजन फिर स्टडी, नेक्स्ट डे फिर टेस्ट, तो यही प्रोसीजर चल रहा था। अब ना वो फिनिश हो गए हैं। So now again focus on our work. अब हमारे वर्क के ऊपर फोकस करें। सो किड्स, आपको पता है हमारे नेक्स्ट लास्ट चैप्टर हमारा फ्रैक्शन कंप्लीट हुआ है और आज हम डिस्कस करेंगे बेसिक Geometrical Concept. कौन सा डिस्कस करेंगे? Chapter number 12, basic Geometrical Concept. See, ये चैप्टर आपने काफी टाइम अच्छे से पहले भी रीड किया है। Geometrical Concept आपको सबको पता है क्या होते हैं, कौन सी शेप्स होती है। जो शेप्स होती है उन, उनको क्या बोलते हैं मैथ्स की लैंग्वेज में? बेसिक ज्योमेट्रिकल शेप्स। जैसे कि ये कौन सी शेप है? ट्रायंगल। ट्रायंगल में क्या होते हैं? Three sides, 1 2 3। This is square, four sides equal होती है जिसकी। This is rectangle, जिसकी अपोजिट साइड इक्वल होती है, मीन्स आमने सामने वाली अपोजिट साइड्स, ये साइड्स इक्वल होती है। Then circle, इसके अंदर कोई साइड ही नहीं होती है। ये oval, then diamond, heart, club, spade, ये सारी शेप्स के बारे में आपने अच्छे से कब सबने करा है। उस ये होती है हमारी two D shape. Two D shape क्या होती है? Are also known as a plane shape. Okay, now let's consider three D shape, solid shape. जैसे कि सिलेंडर। सिलेंडर आपको पता है ना क्या होता है, जिसके अंदर दो कर्व्ड होते हैं और दो इस तरह से लाइंस होती है। Then cone, one curved shape होती है। Then spear, जैसे कि हमारी फुटबॉल हो गई, क्यूब, क्यूबॉइड, ये सारे किसके एग्जाम्पल होते हैं? थ्री डी शेप के। ओके, सो नाउ सी, उसके बाद आती है हमारी एक्सरसाइज 12.1। इसमें क्या है? मैच द फॉलोइंग। आपको इन सारी फिगर्स को इनके साथ मैच करना है। ओके, जैसे कि फर्स्ट फिगर हम देखते हैं क्या है। आप देखो ये हमारी कौन सी फिगर है, कौन सी फिगर पता लग रही है आपको देखने से? क्या है ये हमारा? दिस इज रेक्टेंगल, दिख रहे हैं ना रेक्टेंगल। तो इस तरह से आपको इन सबको मैच करना है। आपका आज का होमवर्क क्या है? Solve exercise 12.1 in your maths book. Okay, now come to new terms. आज हम कुछ न्यू टर्म्स पढ़ेंगे। ये सारा तो आपने किया हुआ है, अब हम कुछ न्यू सीखेंगे आज। देखो क्या, Edges, Vertex और Corner. सी किड्स, ध्यान से सुनना एक बार, लिसन। कोई भी फिगर होती है उसमें जो ये साइड्स होती है, इनके बारे में आपने पढ़ा था।
ये साइड्स आप देख रहे हैं, ये जो साइड है इनको बोलते हैं Edges. क्या बोलते हैं? Edges. क्या बोलते हैं? जो ये साइड्स होती हैं इनको बोलते हैं Edges. जैसे कि आप देख रहे हो सर्कल की कोई साइड है नहीं है, ये कहीं से भी स्टार्ट हो सकता है, ठीक है। लेकिन इन इस तरह से जिसमें इस तरह से लाइन होती है, वर्टिकल, हॉरिजॉन्टल और स्लैंटिंग लाइन होती है। वर्टिकल लाइन कैसी होती है? ये इस तरह से, हॉरिजॉन्टल ये, ये हमारी क्या होती है? स्लैंटिंग। जो खड़ी सीधी लाइन होती है उसको बोलते हैं वर्टिकल, जो लेटी हुई होती है इस तरह से होती है, ये होती है आपकी हॉरिजॉन्टल। ऐसे कैसी, ये क्या है हमारी वर्टिकल फिगर, ये क्या है हमारी हॉरिजॉन्टल फिगर, ये हमारी क्या होती है? स्लैंटिंग फिगर, स्लैंटिंग जो थोड़ी तिरछी होती है। ओके, सो ये सारी शेप्स के अंदर क्या होती है हमारी Edges. Edges का मीनिंग होता है साइड। क्या होता है? साइड। देखो ये इनको क्या बोलते हैं? Edges. Okay, see the side of a plane figure और shape is called the edges. किसी भी प्लेन फिगर की साइड, जैसे कि रेक्टेंगल, ट्रायंगल, ओके, तो ये इसकी क्या है? साइड, ये। और उसके बाद आता है हमारा Vertex और Corner. सी Corner के नाम से पता लग रहा है किनारे, Corner के नाम से क्या पता लग रहा है? किनारे। और Vertex क्या है? इसी की वोकैबुलरी वर्ड, वोकैबुलरी वर्ड, इसी का सिनोनियम। Corner को हम Vertex भी बोलते हैं, V E R T E X, Vertex. अब Vertex क्या होता है? Listen to me carefully. The point where two edges meet is called the vertex point. See वो पॉइंट जहां पर टू Edges मिल रही है, जैसे कि देखो आपने इस तरह से एक लाइन ड्रॉ करी कोई भी, उसके बाद एक लाइन इसी के पॉइंट से आपने ड्रॉ कर दी, समझ आ रहा है? तो जो ये पॉइंट है आपका जहां पर ये दोनों मिल रही है, इसको क्या बोलते हैं? Vertex. क्या बोलते हैं? Vertex. समझ आ रहा है? क्या बोलते हैं? देखो इस तरह से यहाँ एक लाइन इस तरह से ड्रॉ करी, फिर ये ऐसे ड्रॉ कर दी, तो ये वाला जो आपका पॉइंट है ये क्या हुआ? Vertex. ओके, तो ये होती है हमारी Vertex, जहां पर हमारी टू लाइंस मिलती है, टू Edges मिलती है। देखो जैसे कि इस ये को फिगर दे रखी है, ये क्या है? ट्रायंगल, तो इसके अंदर Edges क्या है? ये Edges है, this one is also edges और this one is also edges. Okay, अब इसके आपको बतानी है Vertex कौन से। ये देखो कहाँ कहाँ पे लाइन मिल रही है, ये देखो Vertex, तो ये इसकी क्या हुई Vertex, यहाँ से ये लाइन ऊपर गई, ये भी इसकी क्या हुई Edges, और ये क्या हुई इसकी एज, सॉरी Vertex. तो ये सारे जहाँ पर भी ये मिल रहे हैं ये क्या होती है इसकी Vertex, जहाँ पर टू लाइंस मिलती है। देखो आप इस फिगर के अंदर देखो, आपको बताया गया ट्रायंगल, ट्रायंगल के अंदर ये क्या है ट्रायंगल, आपको पता है ट्रायंगल, इसकी Edges क्या है ये लाइन, और Vertex क्या है ये Corner पॉइंट। ओके, सो आपको बताना है किस फिगर में कितनी Vertex, Vertex का जो प्लूरल होता है वो होता है वर्टिसेस। Vertex का मीनिंग होता है वन, वर्टिसेस का मतलब होता है more than one. Okay, sorry more than one, one से ज्यादा। वर्टिसेस का मतलब क्या होता है मोर देन वन। अब ट्रायंगल के अंदर देखो कितने Corner है, वन टू एंड थ्री, तो कितने वर्टिसेस हुए थ्री, और Edges भी कितनी है one two three three. Square में कितनी है one corner, two corner, three corner, four corner, तो कितने हुए फोर। और साइड भी कितनी है वन टू थ्री फोर, कितने लाइन से मिलके बना है फोर से, फोर। रेक्टेंगल में भी सेम होता है, कितनी लाइन से वन टू थ्री फोर, तो एक number of edges four and vertex one two three four, four. Circle, circle में आप देख सकते हो कोई लाइन है नहीं है, सारी कर्व्ड लाइन है इस तरह से, तो जीरो Vertex और जीरो Edges. सेम इस तरह से ओवल में भी सेम यही है, कर्व्ड लाइन है, तो जीरो Vertex और zero edges. Okay, so hope आप सबको समझ में आ गया होगा। आपका आज का वर्क भी यही है, आपको बताना a rectangle has dash side, rectangle में कितनी साइड होती है, रेक्टेंगल हैज डैश वर्टिसेस, कितनी वर्टिसेस होती है, the dash sides of rectangle are equal, rectangle की कौन कौन सी साइड इक्वल होती है, कौन कौन सी होती है, अपोजिट साइड होती है ना। ड्रॉ एक रेक्टेंगल, then है आपका स्क्वायर, उसके अंदर कितनी वर्टिसेस होती है, कितनी साइड, कौन सी साइड इक्वल होती है, फिर एक स्क्वायर ड्रॉ करना है। Then you have to tell triangle, triangle के अंदर कितनी साइड वर्टिसेस होते हैं और कितनी Edges होती है। Then circle, circle में साइड होती है, कितनी वर्टिसेस होती है, और circle is a uniformly dash in shape, कैसा होता है uni round shape, not uniformly round in shape. कैसा होता है राउंड शेप का, सर्कल कैसा होता है राउंड शेप का। इन सभी एक्सरसाइज के आंसर आपको ये लर्न करना है पूरा, ये चार्ट लर्न करना है, ये चार्ट लर्न करके आपको इसको सोल्व करना है। ओके, then ये use the grid to draw the plane shape, आपको इन डॉट्स का यूज करके इन शेप्स बनानी है, जैसे कि ये देखो इस तरह से एक स्क्वायर बना दिया मैंने, एक रेक्टेंगल बना दिया, इस तरह से आपको शेप बनानी। Okay, then HOTS question, what shape will you get if you trace the outline of a book? Book के आउटलाइन ट्रेस करोगे, the bottom of cone, cone के आउटलाइन करोगे, बैंगल की, फोटो फ्रेम की, अपने पेरेंट्स की हेल्प से आपको ये वाला क्वेश्चन भी सॉल्व करना है। ओके किड्स, सो आपका आज का होमवर्क है, आपका आज का होमवर्क है 12.1 और कल कमिंग संडे का होमवर्क है 12.2। Okay, so bye bye kids, do your work on time, thank you.